देखे हमको ऐसा लगता है कि जो हमारे पार्टनर है या साथ में काम करते हैं यह हो सकता है कि अपने कंपनी में सीउ हो कि जो आपने बनाबरी का काम करता है या अपने घर का भी विक्ति हो जो भी है होता यह है कि हम यह सब की बात करते हैं कि आपके साथ में काम करने वाला कंदे को कंदे मिला कर काम करने वाला वो एक वर्कर है जैसे आप भी वर्कर है आपके बिजिनेस में वो भी वर्कर है और आप दुनों साथ में काम कर रहे हैं होता यह है कि जो आपके साथ में काम करते ह है तो उनको काम करने का उद्देशी क्लियर कि क्लियर कि वो क्यूं उद्देशी नहीं वा आते है और उनको एकी उद्देश है कि चलो हफान कुछ धंदा करेंगे और उनको क einfrie इसपड़.. यह कि वो क्यों आते है 애ंटीन परसेंट लोगês हम जो संस्कार में तो आपके साथ में काम करते हैं आपको दिक्कत इसलिए आती कि उनका जो संदर्व है काम करने का या उनका उद्देश है काम करने का वो एक तो पैसे के लिए और यहां आता है वो काम करने है तो इसको रहा है काम कर रहा है ुक्ति कैसे पाइच के लिए पाइच के लिए पाइच के लिए काम करने का है तो आप वाएक बड़ा उद्धेश के काम कर रहे हैं आपका जो पार्टनर है, वो काय के लिए आ रहा है? पैसा कमाने के लिए आ रहा है, मतलल आपके दोनों की उद्देश है लगा है, उसको तो टाहिम काटने का है, जितना पैसा मिलता होता लेने का है, वो उद्देश के लिए काम ने कर रहा है, लोगों को ये समझ में नहीं आ कि आपको गिंती न Gothic यह tu दिमाग में को आता नहीं है पत्त 네 मेंद है देष और कुछ न क्यद ड़ा हो नियुद ऑकक रुद्देश है आपका रुदद आर उसकर उद्देश और भिणन भिंनन है यह स्कता है कि उसका जो ब्ली में एक व् εδώ बैंक न चाहिए ऐस करना बाश्यान नहीं होंगा और कुछ होंगा और उसका अपदेश उसके दिमाग में अलग है जैसा हमारे बैंक में एक व्यक्ति को लगाया काम पे और वो इसलिए आया था कि वह अपन बैंक में रहे तो लोगों को बोलते आता कि शादी में लड़का क्या करता भई तो बैंक में करता है उसका clear था है कि जब तक लड़की मिलती निया चादी होते हैं तब तक देंक में काम करना है काम आतमे पान खेती कर रहे है और वो किसान है तो उसने बोले मैं जितना चाया उतना टीपोजिटे ले ता हूँ जर लेता हो जो भी मरजय आप जो बोले करता हूं और तो क्या काम करेंगा उसका अलग अलग उद्देश हो सकते हैं कुछ लोग ताइम पास के लिए काम करने जाते हैं कुछ लोग अच्छा दिखने के लिए काम करने जाते हैं क्या काम करता है अभी फैक्ट्री है कोई लोग अपने बच्चों को फैक्ट्री लगा के देते हैं व तो छोड़ी करते गले को 2 है करते लोग को तो पिर यह करता क्या क्या क्यालोगम्णुद्रावत क्या नियुद्थちょते फीकाइब तो घैसे का मतलब या क्येते है कि उसका उद्देश अलगे नियुद्द get you हes प्हhosामत है वह उसांद वह उड़े करने के लिए तो हैं तो जांग्र एक नहीं हो तब तक आप ऐसे कौने करें पहुत में तो आप और वो और आपके साथ काम करने वाले टीम एक उद्धेश से कम, उद्धेश एक ही है तो फिर वह सकता है नहीं तो नहीं हो, तो इसलिए आपको क्या करना पुदेगा आपके साथ में काम आपना आपका पार्टनर होंगा आपका स्टाफ होंगा तो वह सब को आपके उद्देश में उनको सहमती लेने पड़ेगी उसमें उनने कॉपरेट करना चाहिए, उसके लि लोग तो पांच बज़े सी तैयरी करते हैं छेफ जाने की एक तो दस बज़या तौ आनेके बाद में ऑफिसमे आनेके बाद में घाना फ्रेश हो बड़ अनेके बाद में बीपूरT ऑच स्पासर काना अपना ठ्न लगाflo 싸 ses अपनेται तौछ डे नुरुल यह बहिंक तो आने के बाद में वो काम करना खुद का चालू करते है क्योंकि अटेंट लगाना पड़ता है दूपर को कहा गया आदमी तो चाय पी ने क्या खाना खाना खाने गया और शाम को छे बजे दिन्दा मतलब यह आफिस का टाइम फटम हो तो पांच बजे से वह अपना गुंड जूँमृत टौर ड़ता है। फोड़ना पड़ता है। इतलहे हरदम आपको काम करने उदेश जो에는 क्रेठीम को काम कियुं करते हैं। लोगों को यह समझ में आता है कि आपको पैसे के लिए काम कर रहें। आप्का कुछ उद्देश है? जा बड़ा वुद्देश है मैं है? ऑद यह ऐना? कि जिसके लिए आप साथ हो उसमने वह भी चाया है। को कि बोलेंगे ठीक है Hm तैयर काम करबाद में यूद आपके साथ में को में करें तो ऐसा है की जोाद बरूद इस अभी जहां भी आप हम स्ट्रगल करें वह उनके सार्थ में क्रीइट क्रो क्या रो क्या आते हैं काम जो क्रीक्तिन आना चाहिए झाल झाल